नमस्कार, मेरा नाम है विमल और मैं एक फाइनेंस प्रोफेशनल हूँ। आज की वीडियो उन लोगों के लिए काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट है जो bitcoin में इन्वेस्टमेंट्स करते हैं, bitcoin में इन्वेस्टमेंट्स करने वाले हैं या किसी भी तरीके की cryptocurrency में इन्वेस्टमेंट्स करने वाले हैं। क्योंकि अगर मैं लेटेस्ट अपडेट्स के बारे में बात करूँ तो चाइना की गवर्नमेंट ने, चाइना के सेंट्रल बैंक ने cryptocurrency को लेकर लेटेस्ट अपडेट, लेटेस्ट रूल बनाए हैं। यहाँ पर चाइना की गवर्नमेंट ने बैन कर दिया है cryptocurrency को और इसके जितने भी ट्रांजैक्शन है इसको illegal करार कर दिया है। इसकी वजह से आपके पोर्टफोलियो पर क्या असर पड़ सकता है और क्या ये सही टाइम है bitcoin में इन्वेस्टमेंट्स करने का, जानेंगे इस सब के बारे में इस वीडियो में। इसके साथ साथ मैं आज की वीडियो में आपको ये भी बताने वाला हूँ कि चाइना की गवर्नमेंट ने bitcoin या cryptocurrency को बैन क्यों किया है, आखिर इसके पीछे का राज क्या है। तो चलिए दोस्तों शुरू करते हैं आज का वीडियो। लेकिन वीडियो को शुरू करने से पहले अगर आप इस चैनल पर नए हो तो इस चैनल को कर दो सब्सक्राइब और इसके साथ साथ इस वीडियो को भी लाइक कर देना। जैसे कि हम लोगों में से ज़्यादातर लोगों को पता है कि bitcoin या cryptocurrency जो है उसको किसी भी तरीके की गवर्नमेंट कंट्रोल नहीं करती है। इसके लिए यहाँ पर काफ़ी सारे लोगों ने इन्वेस्टमेंट्स करके इस पर अच्छे खासे रिटर्न्स भी कमाए हैं। सबसे पहली बात, cryptocurrencies को कोई रेगुलेट नहीं करता है, तो यहाँ पर cryptocurrencies कॉम्पीट करता है उन करेंसीज को जिसके ऊपर रेगुलेशंस हैं। अब यहाँ पर bitcoin या cryptocurrency को as a legal tender accept करना है या नहीं, ये डिपेंड करता है कंट्री की गवर्नमेंट को। बहुत सारी कंट्रीज़ में bitcoin जो है वो लीगल हैं, लेकिन इंडिया और इसके साथ साथ काफ़ी सारी कंट्रीज़ हैं जहां पर bitcoin को लीगल टेंडर नहीं मिला है। इसका मेन रीज़न ये है कि जब कभी भी cryptocurrencies का यूज़ होता है किसी भी कंट्री में तो ये कंट्री की इकोनॉमी के लिए काफ़ी ज़्यादा हार्मफुल है और ये इकोनॉमी की डेवलपमेंट में सपोर्ट नहीं करता है। अगर मैं आपको मोटे मोटे शब्दों में बताना चाहूँ तो इसकी वजह से किसी भी कंट्री की जीडीपी में किसी भी तरीके का ग्रोथ नहीं होता है। काफ़ी बार ये कंट्री की ग्रोथ में नेगेटिविटी लाती है। जीडीपी के अलावा भी काफ़ी सारी चीज़ें हैं जिन पर cryptocurrencies का इम्पैक्ट पड़ता है, इसीलिए चाइना के सेंट्रल बैंक ने इसके लिए काफ़ी सारी गाइडलाइंस इश्यू की हैं। इसके साथ साथ बहुत सारे क्रिटिकल रूल्स भी इंप्लीमेंट किए हैं। इसके अलावा जितने भी ट्रांजैक्शंस होते हैं cryptocurrency में, इसको illegal करार कर दिया है। चाइना के सेंट्रल बैंक के डिसीजन से इसके कंट्री के इन्वेस्टर्स को फ़ायदा हो ना हो, लेकिन इसकी कंट्री के जीडीपी को काफ़ी ज़्यादा फ़ायदा होगा। चाइना के सेंट्रल बैंक के cryptocurrency को बैन करने के बाद bitcoin की जो प्राइस है वो 45 लाख से 33 लाख के आसपास आ चुकी थी। ये आज तक का सबसे बड़ा डाउनफॉल। जिस किसी ने भी यहाँ पर इन्वेस्टमेंट्स किया होगा उसके जो लॉसेस है वो कम से कम एक यूनिट पर 10 लाख के आसपास का लॉस हुआ होगा मिनिमम। जैसे कि मैंने वीडियो के स्टार्टिंग में बताया है कि bitcoin किसी भी तरीके का लीगल टेंडर नहीं है और किसी भी कंट्री की गवर्नमेंट इसे रेगुलेट नहीं करती है। तो ये कंट्री टू कंट्री डिपेंड करता है कि bitcoin को एक्सेप्ट करना है या उस पर किस तरीके के रूल्स बनाने हैं। अगर मैं इंडिया के करंट सिचुएशन की बात करूँ तो यहाँ पर किसी भी तरीके का स्पेसिफिक रूल्स एंड रेगुलेशंस नहीं बने हैं cryptocurrencies को लेकर। अगर आप इंडिया में हैं और इन्वेस्टमेंट्स करना चाहते हैं cryptocurrency में तो यहाँ पर आपके ऊपर किसी भी तरीके का बैन नहीं है और आप ओपनली इन्वेस्टमेंट्स कर सकते हैं। आज की वीडियो का सबसे मेन सवाल कि क्या ये सही टाइम है cryptocurrencies में इन्वेस्टमेंट्स करने का, क्या आप यहाँ पर इन्वेस्टमेंट्स करके अच्छे खासे रिटर्न्स कमा सकते हैं? जब कभी भी बात आती है इन्वेस्टमेंट्स करने का किसी भी इन्वेस्टिंग ऑप्शन में, तो यहाँ पर इन्वेस्टमेंट्स करने का सिर्फ और सिर्फ एक रूल है जो बहुत सारे बड़े-बड़े इन्वेस्टर्स फॉलो करते हैं, फिर चाहे वो रतन टाटा हो, राकेश झुनझुनवाला हो या वॉरेन बफेट हो। तो रूल क्या है? रूल ये है कि जब कभी भी मार्केट गिरता है तब हमें खरीदना चाहिए।
और जब कभी भी मार्केट बढ़ता है, मार्केट में शेयर्स की या किसी भी तरीके के इन्वेस्टमेंट ऑप्शन की वैल्यू बढ़ती है, तब हमें प्रॉफिट बुक करना चाहिए। कहते हैं ना, समझदार को इशारा ही काफ़ी होता है। तो ये काफ़ी अच्छा टाइम हो सकता है बिटकॉइन या cryptocurrency में इन्वेस्टमेंट्स करने का। तो आपको यहाँ पर इन्वेस्टमेंट जो है वो ज़रूर करना चाहिए। इसके साथ साथ बिटकॉइन में इन्वेस्टमेंट्स करने के लिए सबसे बेस्ट प्लेटफॉर्म है wazirx, जिसका यूज़ कर रहा हूं मैं दो साल से। अगर आप भी wazirx के थ्रू इन्वेस्टमेंट्स करना चाहते हैं बिटकॉइन या cryptocurrencies में, तो आपको इन्वेस्टमेंट्स करने के लिए लिंक जो है वो डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगी। डेफिनेटली आपको आज की वीडियो अच्छी लगी होगी तो इस वीडियो को लाइक करना, शेयर करना, इसके साथ साथ अगर आप चैनल पर नए हो तो इस चैनल को सब्सक्राइब करो। मैं आपको मिलूंगा अगली वीडियो में नए टॉपिक के साथ, नए अपडेट के साथ। तब तक के लिए साइनिंग ऑफ।